हेलो स्टूडेंट्स, गुड मॉर्निंग। आज मैं आप लोगों को आपकी हिंदी पाठ्य पुस्तक से चैप्टर टेन एक कविता पढ़ाने जा रहा हूँ, जिस कविता का नाम है चाह रहा है मेरा मन। जिस कविता का नाम है चाह रहा है मेरा मन का मतलब है, चाह का मतलब होता है चाहत। यहाँ कविता में वर्षा ऋतु के बारे में बताया गया है, यानी एक बच्ची की मन में, एक बच्ची की मन में वर्षा में भीगने की इच्छा प्रकट कर रही है। आप इस चित्र में देख सकते हैं, वह अपनी माँ से वर्षा के विषय में बातें कर रही है। ठीक है, अब हम वर्षा ऋतु में होने वाले परिवर्तन के बारे में और वर्षा ऋतु में होने वाली बीमारियों के बारे में थोड़ी सी अवगत करा दूँ। वर्षा सूर्य की किरणें, वायु, आर्द्रता एवं तापमान ऐसे कारक है जो किसी स्थान की ऋतु को प्रभावित करते हैं। मौसम में परिवर्तन अचानक हो सकता है एवं इसका अनुभव किया जा सकता है, जबकि ऋतु परिवर्तन होने में लंबा समय लगता है, इसलिए इसे अनुभव करना अपेक्षाकृत कठिन है। पृथ्वी के पूरे इतिहास के दौरान ऋतु परिवर्तन होता रहा है। वर्षा ऋतु में होने वाले बीमारियों के बारे में भी थोड़ा बता दूँ। वर्षा ऋतु में हैजा, डेंगू, मलेरिया जैसे बीमारी अधिक फैलता है। इस बच इससे बचने के लिए हमें सतर्क रहने की आवश्यकता है। लीवर के संक्रमण से उत्पन्न रोग को साधारण भाषा में पीलिया कहा जाता है। आमतौर पर गर्मियों तथा बरसात के ऋतु में और दूषित जल एवं भोजन की सेवन से उत्पन्न पीलिया को चिकित्सकीय भाषा में हेपाटाइटिस कहा जाता है। इस रोग का मूल कारण है हेपाटाइटिस नामक विषाणु होता है। ठीक है, तो आप लोग इसके बारे में समझ गए होंगे। अब मैं कविता को पढ़ा रहा हूँ। चाह रहा है मेरा मन कविता का नाम है। अम्मा जरा देख तो ऊपर, चले आ रहे हैं बादल, गरज रहे हैं, बरस रहे हैं, दिख रहा है जल ही जल। आप देख सकते हैं ये अम्मा को इस बच्ची बोल रही है कि ऊपर देखो मम्मी, बादल चले आ रहे हैं और गरज भी रहे हैं और बरस रहे हैं, दिख रहा है जल ही जल, चारों तरफ जल ही जल दिख रही है। हवा चल रही क्या पुरवाई, पुरवाई की हवा चल रही है, झूम रही डाली डाली। आप देख रहे हैं जब वर्षा होती है, हवा पुरवाई चलती है तो पेड़ की डाली जो है झूमते रहते हैं। ऊपर काली घटा घिरी है, नीचे फैली है हरियाली। ऊपर काली घटा घिरी है घिरी है, यानी ऊपर में बादल घिरी हुई है और नीचे में हरियाली। अब देख रहे हैं पेड़ पौधे सब हरी भरी नजर आ रही है। भीग रहे हैं खेत बाग वन, भीग रहे हैं घर आंगन। अब देख रहे हैं खेत बाग वन सब भीग रहे हैं और घर आंगन भी पानी से भीग रहे हैं। बाहर निकलूं मैं भी भीगूं चाह रहा है मेरा मन। यह बच्ची बोल रही है अपनी मम्मी से कि मैं भी बाहर निकल के भीगना चाहता हूँ मम्मी। ठीक है, तो आपको शिक्षण बिंदु मैंने पहले ही बता दिया है कि वर्षा ऋतु में होने वाले परिवर्तन के बारे में और बीमारियों से सचेत रहने के लिए यहाँ पर बताया गया है इस शिक्षण बिंदु में। आप लोग देख रहे हैं शब्दार्थ, वर्षा वर्षा बारिश होना, जल पानी, पुरवाई वह वायु जो पूरब से चलती है, हरियाली हरे हरे पेड़ पौधों का समूह, चाह माने इच्छा। अब यहाँ कुछ अभ्यास माला में मौखिक और लिखित प्रश्न पूछे गए हैं। ठीक है, मैं इसका उत्तर भी बताऊंगा, आप लोग धीरे धीरे सुनेंगे और अध्ययन करने के बाद अपनी नोटबुक पर लिखेंगे ताकि आपकी एग्ज़ाम जब होगी आप आराम से लिख सकते हैं। निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। यहाँ एक नंबर प्रश्न में पूछा गया है, कविता में किसके चले आने का जिक्र किया गया है? कविता में किसके चले आने का जिक्र किया गया है? कविता में बादल के चले आने का जिक्र किया गया है। सही उत्तर है बादल। कविता के अनुसार कैसी हवा चल रही है? कविता के अनुसार पुरवाई हवा चल रही है। शुद्ध उच्चारण कीजिए। पुरवाई, फैली, आंगन, निकलूं, भींगू, ये सही करके आप लोग घर में अभ्यास करेंगे और पढ़ेंगे। ठीक है। लिखित, निम्नलिखित प्रश्न को उत्तर लिखिए। कविता के अनुसार कौन झूम रही है? कविता के अनुसार पेड़ की डाली झूम रही है। वर्षा होने पर क्या क्या भीग रहा है? वर्षा होने पर खेत, बाग, वन, घर, आंगन आदि भीग रहा है। बच्ची का मन क्या चाह रहा है? बच्ची का मन वर्षा की पानी से भीगना चाह रहा है। कविता की पंक्तियां पूर्ण कीजिए। भीग रहे हैं खेत, खेत बाग वन, भीग रहे हैं घर आंगन। नंबर टू, बाहर निकलूं मैं भी भीगूं चाह रहा है मेरा मन। उचित मिलान कीजिए। हवा चल रही, पुरवाई झूम रही, डाली डाली गरज रहे हैं, बरस रहे हैं, चाह रहा है मेरा मन। आप इस मौखिक और लिखित प्रश्न और आठ लाइन शुद्ध शुद्ध आप इस कविता को याद करेंगे और अपनी नोटबुक पर लिखने की अभ्यास करेंगे। ठीक है, अब मैं आपको चैप्टर इलेवन अगले वीडियो में पढ़ाऊंगा। तब तक के लिए धन्यवाद।